Hello everyone, how are you all? कैसे हो आप लोग? Last 15 days are left for UGEE 2022 IIIT Hyderabad ready होगी नहीं? तो I think कि तुम अब रेडी हो जाना चाहिए। अब नहीं भी रेडी हो तो कैसे हमें प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, और अगर तुम पढ़ भी लियो तो हमारी क्या प्लानिंग होनी चाहिए इस 15 डेज में, डेफिनेटली इस वीडियो में अपन डिस्कशन करने वाले हैं। पहली बार चैनल में आते हैं सब्सक्राइब जरूर करके रखना है। एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज, इस वीडियो में फिर से एक गिव अवे कंडक्ट हो रहा है। गेस करो क्या? एक बेहतरीन चीज जो तुम्हारे लिए बहुत हेल्पफुल हो सकती है, वो चीज है क्रैश कोर्स। तो क्रैश कोर्स, सिर्फ क्रैश कोर्स ओनली, वो तुम्हारा इस, इस वीडियो में गिव अवे होगा। किस बच्चे को होगा? सबसे पहली चीज तुम्हें कमेंट क्या करना है, एज यूजुअल हैशटैग ugee फोड़ना है, ठीक है। दूसरी चीज कि क्यों तुम्हें हम लोग जो है, अ, क्रैश कोर्स प्रोवाइड करें, व्हाट आर द रीजंस, तो वो तुम जरूर से जरूर कमेंट करना। इस गिव अवे को पार्टिसिपेट किए और बेस्ट ऑफ बेस्ट तुम अपने तरफ से आंसर लिख सकते हो। ये जो भी होगा एक रैंडम बच्चे को, अ, जो है, अ, क्रैश कोर्स प्रोवाइड होगा, सिर्फ क्रैश कोर्स में प्रोवाइडेड होगा। पिछली वीडियो जो हुई थी अपनी उसमें जो है यू विल फाइंड जो भी गिव अवे हुआ था तो उसका अनाउंसमेंट हो चुका है, तो मेक श्योर वो भी तुम चेक कर सकते हो। चलिए अब स्टार्ट करते हैं, हमें ugee के लिए क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। डेफिनेटली अपने एंड से तुम कमेंट कर देना, अ, जो भी विनर होगा उसको तुम्हें, अ, डेफिनेटली तुम्हारे लिए नोटिफिकेशन जरूर आ जाएगा। स्टार्ट करते हैं हम लोग कि हमें 15 डेज के अंदर क्या करना चाहिए। बिफोर स्टार्टिंग मैं तुम्हें एक चीज बताना चाहूंगा, अगर तुम चाहते हो कि किताबें परचेस करना है IIITprep की धमाकेदार वाली, जिसमें कि ugee REAP, ugee SUPR और ugee PYQ एक साथ हमें मिल जाए, तो उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। काफी जल्दी ही आउट ऑफ स्टॉक होने वाला है। अगर तुम चाहते हो परचेस करना तो परचेस कर लो प्रॉपर तरीके से, जिसमें कि तुम्हें जो है अभी जो है तुम्हारे पास थ्री नाइन हंड्रेड फोर्टी सेवन आएगा और तुम जाके तुम परचेस कर सकते हो। एंड, uh, IIITprep की वेबसाइट से भी एज वेल एज अमेजॉन से भी तुम इसको परचेस कर सकते हो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक है। अब आती है बाड़ी यार की सर ये reap के लिए क्या पहले एनालिसिस बताइए। reap देखिए मेन प्ले रोल यहाँ पे जो करता है ये तुम्हें पता होगा, ugee और में जो एक आरईपी वाला पार्ट हो जाता है, एक supr हो जाता है। तो supr जो हो जाता है अपना, वो supr जो आ जाता है अपना वो 50 हो जाता है, है ना, 50 मार्क्स वाला हो जाता है supr। तो ये 50 मार्क्स वाला हो जाता है। reap जो हो जाता है अपने पास वो एक 100 वाली कैटेगरी में चले जाता है। टोटल अपने पास हो जाते हैं 150 नंबर। अब सर क्या मार्क्स वर्सेस रैंक होता है, प्रीवियस वीडियो में देखना आपने को, प्रीवियस वीडियो में क्या मार्क्स वर्सेस रैंक होती है। अपन तो इसमें डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। इस 15 दिन के दौरान तुम्हें क्या पढ़ना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। सबसे पहली चीज mock test जरूर देने हैं, कैसे देने हैं, क्या करने हैं वो तुम्हें बताएंगे, कैसे तुम्हारा चीजें रहेंगी। अभी देख लो reap में मेन चीजें देखो, supr जो आएगा वो तो फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ्स में पार्ट में होने वाला है, ठीक है। supr जो जाएगा वो फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ्स वाले पार्ट में जाएगा। reap वाला पार्ट ही मेन थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है, थोड़ा एनालिटिकल अप्रोच में चले जाता है ये, ठीक है। तो इसमें क्या क्या चीजें देखो कवर होती हैं, arithmetic basic, time and work हो जाता है, ग्राफिकल क्वेश्चन हो जाते हैं, सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट वाले, ट्रेन प्रॉब्लम हो गया, बिग पैसेज प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, केस स्टडी प्रॉब्लम हो जाती है। अब किससे कितना वेटेज हो जाए ये भी अभी तुम्हें बताएंगे हम ये। फिर उसके बाद देखो reasoning and the data interpretation में क्या चले जाता है, कोडिंग डिकोडिंग चले जाता है, क्यूब्स एंड डाइसेस हो जाता है, directions and test, miscellaneous puzzle, logical Venn diagram, analytical reasoning, data sufficiency, linguistic, finding the missing term. देख लो इतनी सारी चीजें हैं ये, है ना। Surds and dices, logarithm, progression series, permutation and combination, probability, tracing curve and number of solution. ये हमने पहले भी चीजें बताई होंगी, तुमने अगर वीडियो देखी होगी तो हमने बताया था क्या क्या इंपॉर्टेंट है, याद है कि नहीं? परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन बताए थे ना कि नहीं? दूसरी चीज क्या बताए थे तुम्हें? प्रोबेबिलिटी। दूसरी चीज, तीसरी चीज क्या बताए थे? सीक्वेंस एंड सीरीज। चौथा क्या बताए थे? लिमिट, कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी। इन चार को धमाकेदार प्रिपरेशन करनी है अपनी, इन चारों को बेस्ट तरीके से तुम्हें प्रिपेयर करना है। बाकी मैंने reap वाले पार्ट में भी तुम्हें बताया था क्या इंपॉर्टेंट है, बताया था कि नहीं? कोडिंग एंड डिकोडिंग बताए थे ना, लिंग्विस्टिक वाला पार्ट, मिसिंग टर्म, ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। टाइम एंड वर्क है तो बहुत सारी चीजें, बट कौन सा इंपॉर्टेंट है वो हमें मेन अभी देखना नहीं है, देखना तो तुम्हें सब है ये, ठीक है, ये सारी चीजें देखनी है। अब अगर तुम एनालिसिस देखोगे तुम क्या होगा कि तुम पढ़ रहे होगे, अब jee की तरह नहीं पढ़े इसमें, पहली चीज हम पहले बता रहे हैं तुम्हें, तुम यहाँ पे jee की तरह तैयारी नहीं की, jee की तरह mock टेस्ट नहीं अपीयर किए, क्योंकि jee और इसका exam बहुत ही डिफरेंट होने वाला है। तुम्हें पता होगा supr एक घंटे का होगा, reap वाला जो पार्ट होगा वो तुम्हारा दो घंटे का होगा। एटलीस्ट पेपर पैटर्न क्लियर होना चाहिए। और पहली चीज ये बता रहा हूं मैं, वहां पे पेपर पैटर्न डिफरेंट भी आ सकता है, जैसे jee एडवांस में होता है हमें पता नहीं होता, यहाँ पे भी वही सीन है। supr जो होता है वन आवर सीधे लॉक खत्म, फिर जैसे दो से पांच तुम पेपर दोगे, दो से तीन, फिर तीन से पांच, दो से तीन में supr खत्म, बंद हो जाएगा। एक घंटे का टाइम रहेगा, पचास क्वेश्चन करोगे, पचास क्वेश्चन पट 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 करना होता है वहां पे, समझ रहे हो? ज्यादा टफ सवाल नहीं आता है यहाँ पे ये। तो ऐसा ना हो कि तुम बैठ के बड़े बड़े इंटीग्रेशन सॉल्व कर रहे हो, jee एडवांस वाले प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो बड़े बड़े, कोई फायदा नहीं है उस चीज का। एनालिसिस के साथ पढ़ना है। अभी नंबर चाहिए कि jee एडवांस, या तो फिर jee एडवांस के लिए प्रॉपर तरीके से पढ़ो। यहाँ पे तुम्हें बहुत डिफरेंट वे में पढ़ना पड़ता है ना। ये reap वाला पार्ट खास करके तुम्हें ज्यादा स्ट्रेस देना पड़ेगा, टाइम एंड वर्क हो गया, स्पीड डिस्टेंस हो गई है, है ना। तो कैसे तुम्हें पढ़ना है, देखो किताबें तुम्हें बताई थी, और भी चीजें तुम्हें बताएंगे। देखो फिजिक्स वाला पार्ट और मैथ्स वाला पार्ट, यहाँ पे ना फिजिक्स और मैथ्स का वेटेज ज्यादा होता है, केमिस्ट्री का जो वेटेज होता है काफी डाउन होता ही है। मैथ्स वाला पार्ट तो अगर ओवरऑल में तुम देखो यहाँ पे फिफ्टी में देखो नाइनटीन क्वेश्चन मैथ्स के आ रहे हैं, तो फिजिक्स के ट्वेंटी वन आ रहे हैं, वहां पे दस में बेचारा खेल रहा। इन दोनों के मिला के ही तुम्हारे कितने हो जा रहे हैं, चालीस क्वेश्चन हो जा रहे हैं। तो चालीस क्वेश्चन तो इन दोनों के मिला के ही हो जाते हैं, दस क्वेश्चन केमिस्ट्री के खेलते हैं। देखो यहाँ पे भी सेम। तो देखो कि फिजिकल, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक अगर मैं कंपेयर करूं तो जो फिजिकल का वेटेज हो जाता है वो थोड़ा ज्यादा जबरदस्त हो जाता है। अगर तुम फिजिकल का वेटेज हो जाता है तो सिक्सटी टू परसेंट है, साठ परसेंट करीब वेटेज है। यही अगर मैं बाकी की बात करूं इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक का तो चालीस परसेंट है। मतलब फिजिकल में थोड़ा ज्यादा स्ट्रेस देना है।
देना ना, सारे स्ट्रेस देने जो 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 फिजिकल वाले टॉपिक। अब ज्यादा भी स्ट्रेस नहीं दी, ऐसे बैठ के धमाकेदार पढ़ रहे हैं। पीवाईक्यूज एक बेस्ट तरीके से करना। अभी रिसोर्सेज जो है तुम्हारे पास, एक तो पीवाईक्यूज हो गया, साथ ही साथ अभी हम क्रैश कोर्स के बारे में बता देते हैं, mock test में तुम कैसे करोगे, ये सब चीजें बताई जाएंगी। पहली चीज ये देख लो कैसे कैसे तुम्हें करना है। डिफिकल्टी लेवल देखो, कंपेयर करोगे इजी मीडियम हार्ड। हमने पहले भी ये बताया था कि जो पेपर आने वाला है वो 60% तुम्हारा इजी कैटेगरी का होता है, 20 से 30% जाएगा मीडियम कैटेगरी में, 10% जो जाएगा वो हार्ड कैटेगरी में जाएगा। इसका मतलब हो गया 70 से 80% पेपर जो आने वाला है वो इजी कैटेगरी में राइज करता है। हमने supr का पहले ही बताया था 70 से 80% पेपर तुम्हारा लगभग इजी में जाएगा ही। और फिजिक्स और मैथ्स का वेटेज तुम्हें बताया था 80% तक चले जाता है, और केमिस्ट्री का वेटेज 20% तक चले जाता है, बताया था कि नहीं? ये सारी चीजें तुम्हें बताई हुई हैं, री रिकॉर्ड किए, री चीजें किए गए, रीअसेंबल किए कि क्या चीजें होने वाली है। तो मेनली फोकस क्या रहेगा अपने को फिजिक्स और मैथ्स को पकड़ना है। अभी अगर नहीं किए पहले ये सब टॉपिक्स पहले कंप्लीट करने की कोशिश किए, ऐसा ना हो बैठ के तुम पढ़ रहे हो वो रीजनिंग वगैरह ये सब टॉपिक्स पढ़ रहे हैं, है ना, ऐसे टॉपिक्स पढ़ रहे हैं जिससे चीजें बने ही नहीं, पढ़े जा रहे हैं पढ़े जा रहे हैं। jee की तरह नहीं, jee की तरह अपन पीवाईक्यूज दे रहे हैं, jee के पीवाईक्यूज करके चले गए। supr तो चलो तुमने कर लिया कैसे कर करके, वहां पे बाकी reap क्या करोगे, 100 नंबर का तो वही आने वाला है, 50 नंबर का गेम करेगा क्या वहां पे, फॉर्म भर दिए पता ही। अब देखो अर्थमेटिक हो गया, अलजेब्रा हो गया, रीजनिंग एंड डाटा हो गया, ये तीन चीजें होती हैं। तीन चीजें वहां पे बताई थी, अर्थमेटिक किस में जाएगा और algebra and geometry and reasoning and data interpretation. देखो क्या होता, देखो 15 18 17 और उसके बाद देखो 11 12 17 14 19 और ये 22, मतलब समझ लो 15 से 20 क्वेश्चन चले जाते हैं वो रीजनिंग एंड डाटा इंटरप्रिटेशन। कहां पे रीजनिंग मतलब कौन सा वाला पार्ट हो गया तुम्हारा, लिंग्विस्टिक वाली चीजें हो गई, समझ रहे हो, डाटा इंटरप्रिटेशन हो गया, डाटा सफिशिएंसी हो गई, ये सारी चीजें हैं। इसमें बताए थे easy medium hard same 60 to 70% यहाँ पे भी इजियर पेपर आता है, और टफ वाली कैटेगरी बहुत ही कम होती है, यहाँ पे 10% तक इसमें टफ होता है। अब देखो कहां से मेन प्रॉब्लम होती है हमारी, अगर मैं reap वाले पार्ट में देखूं, देखो एनालिसिस तुम देखो जबरदस्त वाला reap वाला, टाइम एंड वर्क का देखो प्रॉब्लम देखो, है ना, टाइम एंड वर्क का प्रॉब्लम देखो, इसमें 18 में कितनी प्रॉब्लम आई थी, 19 में कितनी आई थी, है ना। केस स्टडी बेस्ड प्रॉब्लम देख सकते हो यहाँ पे कितनी कितनी प्रॉब्लम है, 2 4 ये। फिर big passage problem, train problem, train problem भी एक आध आती है तुम्हारी, सिंपल एंड कंपाउंड रिसर्च दिखता ही नहीं है बेचारा, इंटरेस्ट तो ही नहीं है, ग्राफिकल क्वेश्चन थोड़े थोड़े से। मेनली तुम देखोगे केस स्टडी वाली प्रॉब्लम थोड़ी ज्यादा देखने को मिल रही है, और supr वाले देखो यहाँ पे भी, यहाँ पे कौन सा इंपॉर्टेंट दिख रहा है, पर प्रोबेबिलिटी दिख रही है, पीएनसी दिख रहा है, हमने बताया था ना प्रोबेबिलिटी प्रोग्रेशन सीरीज क्या बताते हैं, जो बताते हैं वही तुम करना है तुम्हें। Number of solution, tracing of curve, इससे थोड़ा कम देखने को मिलता है, सर्ट्स एंड डाइजेस्ट वगैरह हुए। लिंग्विस्टिक भर भर के आता है, देखो लिंग्विस्टिक भर भर के बेचारा आया है, है ना। इसके बाद देखो कोडिंग डिकोडिंग, जिसको हमने बोला हमेशा स्ट्रेसफुल बोला, analytical reasoning, miscellaneous puzzle, logical Venn diagram, data sufficiency, finding missing term, ये तो सारा ही इंपॉर्टेंट है, इसी से क्योंकि सारी चीजें बनती हैं।
वैसे मेनली अगर तुम देखोगे लिंग्विस्टिक की प्रॉब्लम तीन से चार प्रॉब्लम वहां पे आखिरी में तुम्हें दिखती है। देखो अब सबसे पहली चीज क्या तुम्हें ध्यान हो गया कि नहीं, पहला चीज क्या करना है इस पंद्रह दिन के दौरान, ज्यादा से ज्यादा अपन को क्या स्ट्रेस देना है, किस चीज को स्ट्रेस देना है, reap वाले पार्ट को ज्यादा से ज्यादा। SUPR में ज्यादा नहीं घुसे क्योंकि हमने पहले भी एक स्ट्रैटेजी बताई थी जिसमें तुम्हें वन मंथ की तुम्हें प्रॉपर स्ट्रैटेजी बताई थी कैसे कैसे प्लानिंग करनी है। अब इस पंद्रह दिन में तुम्हें ज्यादा से ज्यादा mock टेस्ट भी देने हैं, प्लस साथ ही साथ क्रैश कोर्स भी तुम ज्वाइन कर सकते हो। कई लोग अभी भी पूछते हैं सर अभी मैं क्रैश कोर्स ज्वाइन करूंगा तो कुछ फायदा होगा? देखो हमने पहले बार भी बताया था जितना जल्दी ज्वाइन करते हो उतने अच्छे फायदे हैं तुम्हारे। ये एक्चुअली बारह दिन का कोर्स है, ठीक है, प्रॉपर है, रिकॉर्डेड है पूरा। तुम्हारे लाइव डाउट सेशंस भी होते हैं, है ना, टेलीग्राम में अपने जुड़े होगे तो वहां पे तुम्हारे पास लाइव डाउट सेशंस का तुम्हारे पास नोटिफिकेशन वगैरह भी जाता है। इस पूरे कोर्स में तुम्हें कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पहली चीज ये, सब कुछ बिल्कुल असेंबल्ड वे में है तुम्हारे पास। जो जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है वो सारा कुछ अपन ने कवर करने की कोशिश किया है। जितने चैप्टर्स हैं ये उठाओगे, जैसे ही तुमने ज्वाइन किए, अब ज्यादा से ज्यादा तुम्हें लेक्चर देखने हैं, है ना। जैसे ही स्टार्ट करोगे, अगर तुमने जैसे मान लो तुम्हारा SUPR वाला पार्ट कंप्लीटेड है तो तुम भले ही स्किप करके सीधे reap वाले पार्ट में जा सकते हो, बट तुम्हें लगता है कि मेरे को सारा कुछ पढ़ना है तो सब कुछ है ये। देखो जैसे तुम जाओगे कोर्स ब्रीफिंग में तुम्हारे पास ये सब अवेलेबल है, जिस दिन ज्वाइन किया उसी दिन तुम्हें मिलेगा। ये भले ही एक मई से स्टार्ट हुआ है, अब सब रिकॉर्डेड अवेलेबल है पूरा जबरदस्त तरीके से। वहां पे कमेंट वगैरह रहते हैं तो अपने डाउट्स वगैरह सब कुछ क्लैरिटी बिल्कुल हो जाएगी चीजें की। देखो कोर्स ब्रीफिंग वहां पे मिलेगा, what is UG, difference between JEE and UG, UGee paper pattern, resources to follow, join the community, how to use this course effectively, है ना। बट अभी सीधे सीधे तुम्हें चले जाना है SUPR analysis, सीधे सीधे यहीं पे, सीधे यहीं से चले जाना और यहीं से पढ़ना स्टार्ट कर देना सीधे सीधे। देखो PNC, probability, LCD, series and case study, सीधे ये सीधे स्टार्ट कर दिए। इसको क्या है, पट पट निपटाना है, दो तीन दिन के अंदर इसको खत्म कर देना है SUPR को। आज से भी अगर तुम ज्वाइन करते हो तुम्हारा यही टारगेट है, दो तीन दिन में SUPR को खत्म करो। फिर मेनली मैं जो स्ट्रेस दूं वो REP वाले पे दूं, यहां पे, यहां पे मेन स्ट्रेस देना है। कहां पे जाके तुम देखोगे, स्पीड एंड डिस्टेंस वाले पार्ट में, टाइम एंड वर्क वाले पार्ट में, finding missing term, coding decoding, data interpretation, data sufficiency and linguistic. तो मैं कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, ढूंढना ढूंढना नहीं, सब अपन ढूंढ के रखे हैं। सारा study material best of best तुम्हें गाइडेंस सब बना हुआ है यहाँ पे। अभी तुम भटकोगे, पंद्रह दिन है, भटकोगे यहां वहां जाओगे, फाइनली पेपर बिगड़ जाएगा। अगर पेपर फोड़ना आपने को ugee का तो बेस्ट एक तरीका है जो कि बेस्ट तुम्हें सब चीजें मिल रही हैं। उसके बाद तुम्हें पीवाई, पीवाईक्यू का डिस्कशन चाहिए प्रॉपर, जैसे बच्चे पूछते हैं सर पीवाईक्यू कहाँ, पीवाईक्यू का डिस्कशन चाहिए, डाउट्स आ रहे हैं तो उसके लिए प्रॉपर देखो ट्वेंटी का ट्वेंटी वन का। उसके बाद कैलकुलेटर ugee, ये तो बेसिक चीजें तुम पता कर सकते हो एट लास्ट मोमेंट क्या करना चाहिए, व्हाट टू स्किप, जो बेस्ट है वो बेस्ट चीजें तुम्हें मिल रही है। क्या अभी भी ज्वाइन करने में कुछ फायदा होगा? बहुत ज्यादा फायदा होगा। यही तो राइट टाइम है, यही तो राइट टाइम है, इसी टाइम पे तो तुम्हारे को उड़ाना है, पेपर फोड़ना है बिल्कुल इसी टाइम पे, तो यही तो एक राइट टाइम है ज्वाइन करने का, समझ रहे हो? तो तुम जैसे ही तुम SUPR की है वैसे ही तुरंत तुम reap वाले पार्ट में मूव करोगे। Reap वाले पार्ट को एटलीस्ट तीन से चार दिन तो देना है ना, at least three to four days इसको देना है, ये मिनिमम इसको थ्री टू फोर डेज दो। ये अच्छे से पढ़ने की कोशिश की, अच्छे से बढ़िया सॉल्व किए, और इसको क्या करोगे, एक से दो दिन में निपटाना है इसको।
कोशिश करना है कि ज्यादा से ज्यादा देखें अपन। देखो लेट भी हो गए हो तो कम से कम पांच से छह दिन में अपन जो है बढ़िया तरीके से, फैंटास्टिक तरीके से अपनी सारी चीजें हो जाएंगी। तो जैसे ही तुमने कंप्लीट कर लिया, अब भाई देखो मॉक टेस्ट भी देना है। देखो साथ में देखो क्रैश कोर्स के साथ मॉक टेस्ट बहुत जरूरी है। तुम्हें आठ मॉक टेस्ट मिलेंगी, पुरानी मॉक टेस्ट भी तुम्हारे पास अवेलेबल होगी, ऑल इंडिया लेवल की मॉक टेस्ट भी है वो भी तुम्हें मिलेगी। Six full mock test plus two all India mock test. तो मॉक टेस्ट में तुम अपेयर कर सकते हो। देखो ऑल इंडिया लेवल की कब होने वाली है, ट्वेंटी नाइन और थर्टी फर्स्ट को ये। बाकी ये सब जो नौ मई वाली वाली हुई है ना, सब मिलेंगे तुम्हें, सब ये नौ मई पंद्रह मई जो हो गई है ना, तुम लेट भी ज्वाइन किया, सब मिलेंगे तुम्हें। जैसे ही तुमने जैसे S U P R complete किया, आर ई बी का कुछ पार्ट कंप्लीट किया, टेस्ट दे दो जल्दी से, देखो कि मैं कहाँ पे स्टैंड कर रहा हूँ। फिर तुम जैसे ही तुमने पूरा खत्म कर लिया, फिर दो टेस्ट दिए। कोशिश करना पहले थ्योरी पार्ट जल्दी जल्दी निपटा के फिर ये सब चीजें देनी है, तब एक बेस्ट वे में बनेगा, ठीक है। दो से पांच बिल्कुल टेस्ट देना, बिल्कुल बैठ के, बिल्कुल दो से पांच जैसे टेस्ट दोगे exam के तरह फ्लो में रखना है, वहां पे वहां फ्लो बिगड़ जाएगा। नौ से बारह टेस्ट दे रहे हैं, रात को तीन बजे टेस्ट दे रहे हैं, रात को एक बजे दे रहे हैं, कुछ भी मन में जो आ रहा है वो कर रहे हैं अपन। अब बिल्कुल पैटर्न फॉलो करना है। ये जो पंद्रह दिन है बिल्कुल पैटर्न के साथ बिल्कुल दो से पांच टेस्ट देना है। ये ये सारे के सारे आठ टेस्ट, आठ टेस्ट डिसाइड कर लो अल्टरनेट बेसिस में। पंद्रह दिन है, हर दो दिन में अपने को टेस्ट देना है, हर दो दिन में, हर दो दिन में। अगर लेट करते हो तो मान लो ज्वाइन, तो क्या करना है कि फिर डेली बेसिस में तुम कर देना इसको। टेस्ट जरूर देना बच्चे, टेस्ट के बिना फिर आगे चीजें बनेगी नहीं। और इसको एनालिसिस भी देखना है, इसमें सब कुछ दिया गया हुआ तुम्हें सॉल्यूशन के साथ एनालिसिस, तो तुम्हें कहीं भटकने की जरूरत ही नहीं। यहाँ पे कंप्लीट एनालिसिस रहेगी, कैलकुलेटर का कैसे यूज करना है, सब चीजें रहेंगी, ठीक है। तो ये टू टू फाइव भी हमने बताया, all India level mock test है, ये सारी चीजें तुम्हें बता दी है। मॉक टेस्ट का स्टार्ट तुम्हें बता दिए थे, ये सब चीजें अब तो जरूरत नहीं है। अब it's right time to prepare, अब इसके बाद भटकने की जरूरत नहीं है, आराम से तुम्हें प्रिपरेशन करनी है। मैंने तुम्हें टॉपिक्स बता दिए, अगर तुम अपने एंड से ट्राई कर रहे हो या तुमसे बुक से पढ़ रहे हो तो वो वो चैप्टर्स तुम्हें बताए, उसी में तुम्हें स्ट्रेस देना है। इधर उधर नहीं कि बैठ के अपन पढ़ रहे हैं, फिजिकल के सवाल बना रहे हैं, जे एडवांस के प्रीवियस, वो तुम बनाओ जेई के लिए, यहां पे नहीं ना बच्चे, यहां पे तो तुम्हें आरईबी वाले पार्ट को फोकस करना है ना। तो अभी यहां पे क्या करना है हमें, हमें यार यहां पे जो करना है सर वो ये करना है, क्या यूजी फोड़ना बस अपने को, बस हमारा यही टारगेट अब हम लोगों का यूजी फोड़ना है। जो जो टॉपिक्स तुम्हें पता है उनको बेस्ट वे में करना है, ठीक है। और जो भी बच्चा विनर होगा उसको जल्दी ही तुम्हें नोटिफिकेशन आ जाएगा। हमने बताया था जिस बच्चे को चाहिए crash course free of cost में सर, फ्री ऑफ कॉस्ट में इतनी धमाकेदार चीजें, तो जिस बच्चे को लिखा होगा उसको इंफॉर्मेशन आ जाएगी। फिर मिलेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, वीडियो को शेयर करना अपने जितने भी तुम्हारे फ्रेंड्स हैं, कलीग्स हैं, सबके साथ, है ना। Till that all the best to the everyone.